अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि ये जो हमारे पास टूल बार का ऑप्शन है, ये जो टूल बार हमारे पास दिया हुआ है, इसको समझना ज़रूरी है, क्योंकि इसके बगैर आप अपने आर्टिकल को, अपनी पोस्ट को खूबसूरत अंदाज में नहीं लिख पाएंगे। और जब आप अपनी पोस्ट को सही तरीके से नहीं लिख पाएंगे तो हमारी जो ऑडियंस होगी, हमारे जो विज़िटर होंगे, तो वो हमारी वेबसाइट पर टाइम स्पेंड नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को आपने समझना ज़रूरी है अच्छे तरीके से और इसकी प्रैक्टिस भी करनी है, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक छोटी सी पोस्ट मैंने लिखी है यहाँ पे, ठीक है, सैंपल के तौर पे आप लोगों को समझाने के लिए, ठीक है। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इसको यहाँ पे let's suppose मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो फिर क्या होगा, यहाँ पे ये दिया हुआ अंडू का बटन, ठीक है, इस अंडू के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वो कटा हुआ हिस्सा दोबारा वापस आ जाएगा, ठीक है, एक बात। और अगर आप वापस जाना चाहते हैं कि आप कहते हैं कि नहीं वो कटा हुआ हिस्सा ही ठीक है, तो ये रीडू का बटन आप प्रेस करेंगे। तो ये अंडू और रीडू ये आपको अगले हिस्से और पिछले हिस्से में जाने के लिए आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है, तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। Let's suppose मैं यहाँ पे मुझसे ये गलती से ये भी डिलीट हो गया, आ, ये भी डिलीट हो गया, तो मैं क्या करूँगा, अंडू के बटन पे क्लिक करूँगा, एक एक हिस्सा आ गया, फिर दोबारा क्लिक करूँगा तो वो दोबारा दूसरा हिस्सा भी आ जाएगा। इस तरीके से आप इजीली जो है ना, आपको टेंशन नहीं होगी कि ये हमारा जो आर्टिकल का कोई हिस्सा जो है वो डिलीट हो गया तो आप उसको उस तक पहुंच नहीं सकते। तो उसको अंडू और रीडू की मदद से आप अपने पोस्ट को आगे पीछे ले जा सकते हैं। जो हिस्सा, जो पोर्शन आपको चाहिए उस पोर्शन तक आप पहुंच सकते हैं इजीली। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास आता है वो है फॉन्ट। ए लिखा हुआ है फॉन्ट, फॉन्ट टाइप आपने कौन से कौन सा यूज़ करना है, तो यहाँ पे देखिए आपके पास हैं, इसमें से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है, एरियल है, कोरियर है, तो इसमें से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो उस हिसाब से ये फॉन्ट चेंज हो जाएगा, ठीक है। आप देखिए ये कैसे हो गया, और मैं मज़ीद दूसरा करूँगा तो वो कुछ और हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये फ़ॉन्ट आप चेंज कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। उसके बाद <clears throat> अगर मुझे ये वाला जो स्टेनोटाइपिस्ट है, ये एक जॉब है, मतलब इसको मैंने हेडिंग बनाना है, बड़ा करके लिखना है, तो यहाँ पे ये टी लिखा हुआ फॉन्ट साइज, टी से मुराद ये छोटा और बड़ा, इसका मतलब क्या, फॉन्ट साइज। इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपनी मर्जी से इसका फॉन्ट साइज कंट्रोल कर सकते हैं। आप छोटा रखना चाहें तो ये छोटा हो जाएगा, और अगर आप इसको लार्जेस्ट करना चाहते हैं तो ये लार्जेस्ट हो जाएगा, ठीक है, इसकी हेडिंग बड़ी हो जाएगी। वो आप लोगों की अपनी मर्जी है, ठीक है, कहाँ पे आपने बड़ा हेडिंग यूज़ करनी है, कहाँ पे स्मॉल हेडिंग, ठीक है, सब हेडिंग यूज़ करनी है, वो आपकी अपनी मर्जी होगी, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद आता है पैराग्राफ। उस पैराग्राफ की हेडिंग जो ना वो आपने कौन सी बनानी है, छोटी बनानी है, बड़ी बनानी है, ठीक है, ये सारा जैसा कि यहाँ पे ये दिया हुआ है, इसको मैं कहता हूँ कि ये पैराग्राफ ना हो, ये हेडिंग हो। आप इसको छोटी हेडिंग के तौर पे भी और मेजर हेडिंग के तौर पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप माइनर हेडिंग के तौर पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं, तो पैराग्राफ के तौर पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं और नॉर्मल जो हमारा टेक्स्ट है उसके तौर पे भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है, ठीक है। तो ये चीज़ें क्यों हैं, ये अपने जो आर्टिकल है उसको खूबसूरत बनाने के लिए। अच्छा, उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे लेट्स सपोज मैं इसको बोल्ड करना चाहता हूँ, मोटा करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे लिखा हुआ है बी बोल्ड, इसको आप इस, इसकी मदद से आप इसको मोटा कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको अगर अटैलिक करना चाहें, टेढ़ा करना चाहें तो आप इसको अटैलिक भी कर सकते हैं। तो ये देखें वर्ड टेढ़े हो गए हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है। अगर इसको अंडरलाइन करना चाहें तो सारे को अंडरलाइन भी कर सकते हैं, और अगर आप इसको हटाना चाहें तो इसको हटा भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप दरमियान में, वर्ड के दरमियान में लाइन लाना चाहते हैं, जैसा कि यहाँ पे मैंने ये किया है ऐसे, तो भी आप ला सकते हैं, ठीक है। और उसको ख़त्म करना चाहें दोबारा उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आता है ये colour, text colour. Text colour आप किस तरह का चूज़ करना चाहते हैं, रेड कलर चूज़ करना चाहते हैं, ठीक है, जो भी आप अपने मर्जी, मर्जी का कलर यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बैकग्राउंड कलर आ जाता है, टेक्स्ट का बैकग्राउंड कलर। तो बैकग्राउंड कलर आपने कौन सा चूज़ करना है तो वो आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हैं अपने आर्टिकल को खूबसूरत बनाने के लिए, ठीक है। तो वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको तीन डॉट नज़र आएंगे, इस तीन डॉट को प्रेस करना मज़ीद ये ऑप्शंस आ जाएंगे, ये खुद ब खुद नहीं आएंगे, आपको ये तीन डॉट प्रेस करेंगे, करने पड़ेंगे तो ही ये आएंगे, ठीक है। उसके बाद आता है इंसर्ट और एडिट लिंक। लेट्स सपोज मैं चाहता हूँ कि जब लोग इस पे स्टेनोटाइपिस्ट पे क्लिक करें तो इस पे कुछ और आए, मतलब मेरी वेबसाइट आ जाए, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे अपनी वेबसाइट का एक लिंक लूँगा, इसको कॉपी करूँगा, ठीक है, और यहाँ पे ये जो दिया हुआ है इसको मैं सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इंसर्ट अ लिंक, इस पे यहाँ पे आके कंट्रोल वी करूँगा तो पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल वी करने से पेस्ट हो जाएगा, तो इसको अप्लाई कर देना आप लोगों ने, ठीक है। तो ये देखिए हमारा ये देखिए स्टेनोटाइपिस्ट इसके ऊपर लिंक लग गया। तो लिंक लगाने के लिए हम ये वाला बटन यूज करेंगे, ठीक है, इंसर्ट अ लिंक और एडिट अ लिंक, ठीक है।
तो इसकी मदद से आप यहाँ पे इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा आप लोगों को, क्योंकि इसके बगैर जो ना ये वेबसाइट जो ना वो अधूरी होती है, मतलब हो ही नहीं सकती ऐसा। तो ये लिंक वाला काम हर जगह पे हर पोस्ट में आपको यूज़ करना पड़ेगा, तो इसको आपने अच्छे तरीके से समझना है, ठीक है। आपको इस, अब मैंने ये लिंक लगाया ना, तो इस जब भी लोग इस पे क्लिक करेंगे तो मेरी वेबसाइट आ जाएगी, वो वाला पेज आ जाएगा जहाँ पे मैंने ये लिंक लिया था, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी वेबसाइट या दूसरों की वेबसाइट का भी जहाँ पे आपको ज़रूरत पड़े कि ये, आ, डिटेल में अगर किसी वेबसाइट पे जाना पड़े तो आप उसका भी लिंक यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है। तो उसके बाद आता है इंसर्ट इमेज। अगर आप अपनी पोस्ट में कोई इमेज डालना चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर यहाँ से आप ले सकते हैं, उसका यूआरएल वो भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आसान तरीकाकार ये है कि आप चूज़ करेंगे, ठीक है, और जहाँ पे आपकी इमेज पड़ी होगी, जहाँ पे आपने इमेज इस्तेमाल करनी है, जो डाउनलोड की है या आपने बनाई है, ठीक है, उसको आपने सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। डबल क्लिक करना है या उस पर इंसर्ट वाले बटन पे आपने क्लिक करना है तो वो आ जाएंगे। तो ये उसके बाद सेलेक्ट कर लें या इसके ऊपर डबल क्लिक कर दें, ठीक है, माउस की मदद से, लेफ्ट माउस की मदद से, या इस पर सेलेक्ट कर लें, कोई मत, कोई टेंशन नहीं है, ये इंसर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से ये आप एक जो हमारे पास है पिक्चर या थंबनेल कह लें वो ऐड हो सकता है। तो इस तरीके से आप अपने आर्टिकल में पिक्चर भी यूज़ कर सकते हैं। पिक्चर होगी, उसके बाद इंसर्ट वीडियो, तो यहाँ पे वीडियो भी आप कंप्यूटर में से छोटी वीडियो जो ना वो अपलोड कर सकते हैं, लेकिन यूट्यूब वाली ही यहाँ पे मोस्टली यूज़ की जाती है, ठीक है। यूट्यूब वाली ही मोस्टली यूज़ की जाती है, कंप्यूटर में नहीं, क्योंकि उससे वेबसाइट पर लोड पड़ता है। तो यूट्यूब वाली ही अपलोड करेंगे। ये इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को समझाऊंगा कि ये कैसे की जाती है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे कोई इमोजी वगैरह लगाना, कोई स्पेशल करैक्टर लगाना हो तो वो भी हम लगा सकते हैं। इसमें से कोई भी लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास आ जाता है वो है टेक्स्ट, टेक्स्ट को लेफ्ट राइट और सेंटर में करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसका बार बार इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। Let's suppose मैं यहाँ पे ये वाला है, इसको मैं सेंटर में करना चाहूँ तो सेंटर में कर सकता हूँ, इसको राइट साइड पे करना चाहूँ तो राइट साइड पे कर सकता हूँ, इसको लेफ्ट साइड पे करना चाहे तो लेफ्ट साइड पे कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये लेफ्ट राइट और इसके अलावा ये जस्टिफाई के लिए भी यूज़ होता है, ठीक है। वर्ड को जो ये वाला लिखे हुए हैं इसको अच्छे अंदाज में, खूबसूरत अंदाज में शो करने के लिए आपको जस्टिफाई पे क्लिक करना पड़ेगा, तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है, वर्ड जो ना वो ठीक हो जाते हैं ऑटोमेटिकली। अच्छा, उसके बाद अपने जो यहाँ पे वर्ड है लेफ्ट और राइट मूव करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, लेफ्ट और राइट मूव करने के लिए, ठीक है। या इस पर क्लिक करेंगे तो ये राइट की तरफ मूव करेगा और इस पर क्लिक करेंगे तो ये लेफ्ट की तरफ मूव करेगा, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे ये बुलेट का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे फ़र्ज़ कर लिया हमारे पास ये एक जॉब है, इसके बाद अगर हमारे पास एक लिस्ट आ जाए तो उसके लिए हम बुलेट का इस्तेमाल भी करते हैं। अगर हम नंबर्स का इस्तेमाल करना चाहिए तो नंबर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इन दोनों में से कोई एक यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद हमें ये कोटेड टेक्स्ट भी हमें यूज़ करना पड़ता है, मतलब कि टेक्स्ट जो है ना इस इससे पहले को ये कोट लगाना पड़ता है, तो वो हमारी मर्ज़ी है कोटेड टेक्स्ट, ठीक है, लेकिन इसका इस्तेमाल बहुत कम होता है। अच्छा, उसके बाद आता है यहाँ पे इंसर्ट जंप ब्रेक, ये क्यों इस्तेमाल होता है? देखिए हमने ये दो लाइनें, लेट्स सपोज हमारे पास ये, लेट्स सपोज ये दो पैराग्राफ हैं, इन दो पैराग्राफ को आपने अलग अलग करना है, तो कैसे करेंगे? आपने यहाँ पे ये कर्सर रखना है, यहाँ पे माउस लाना है, ठीक है, जहाँ पे ये पैराग्राफ ख़त्म हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे ये आपने जंप, इंसर्ट जंप ब्रेक ये लगा देना है, ठीक है। जैसे ही आप जंप ब्रेक लगाएंगे तो ये देखिए पैराग्राफ अलग हो गया, ये शो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास ये आता है left to right layout, right to left layout. आप अपने पैराग्राफ को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, और इसकी मदद से आप left to right, right to left ले सकते हैं। मतलब जो पैराग्राफ है वो लेफ़्ट साइड पे स्टार्ट होना चाहिए या फिर राइट साइड पे स्टार्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे राइट साइड पे ये सारे इक्वल हो जाएंगे और इस पे क्लिक करेंगे तो ये लेफ़्ट साइड पे इक्वल हो जाएंगे। तो ये आपकी अपनी मर्ज़ी है, ठीक है। और आगे यहाँ पे आ जाते हैं इनपुट टूल्स, ये फ़िलहाल मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा, ठीक है। उसके बाद आता है क्लियर फॉर्मेटिंग। आप कोई चीज़ डिलीट करना चाहें तो उसको डिलीट कर सकते हैं, यहाँ पे कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है, तो वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो <clears throat> ये तो था हमारा टूल बार आज का, और आई होप कि आप लोगों को इस टूल बार की समझ भी आई होगी। और अभी अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।